दोस्तों, इस वीडियो को देखकर आप किसी भी प्रकार के एलईडी बल्ब को रिपेयर कर सकते हैं, भले वो किसी भी कंपनी का हो, किसी भी वाट का हो, बिल्कुल आसानी से रिपेयर हो जाएगा। अब यहाँ पर हम स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ चीज़ें बताते हैं। नॉर्मल एलईडी बल्ब के अंदर आ, दो प्रकार के हमें सर्किट देखने के लिए मिलते हैं। एक डीओपी वाला सर्किट आता है जो इस प्रकार से देखने के लिए मिलता है। इसमें ड्राइवर की ज़रूरत नहीं पड़ती, इसमें नॉर्मली हम फेज न्यूट्रल यहाँ पे दे देते हैं तो ये चल पड़ता है। और दूसरा ड्राइवर वाला आता है। ये जो एलईडी बल्ब आप कंपनी के एलईडी बल्ब होते हैं ना, उनके अंदर ये ड्राइवर और ये एमसीपीसी पे लगी रहती है। ये इसके ऊपर जो एलईडी है वो जलती है और ये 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 जो है ना, इसको वोल्टेज प्रदान करता है डीसी वोल्ट, और ये लगभग पचास साठ वोल्ट से ऊपर की वोल्टेज में ये चलता है। तो यहाँ पर इसमें भी वाटेज होते हैं, इसमें भी वोल्ट होते हैं, कितने वोल्ट कितने वाट का है ये अलग से हम एक वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं, उसको आप देख लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ पर डिटेल से आप इसके बारे में जान सकते हैं। बाकी डिटेल से समझने के लिए उस वीडियो को देखना ज़रूरी है। एंड यहाँ पर इन दोनों चीज़ों से मिलकर एलईडी बल्ब बना होता है। अब एक एलईडी बल्ब की बात करेंगे, इसमें फॉल्ट क्या है सबसे पहले आपको दिखाता हूँ। ये चल नहीं रहा है, यानी कि ये बिल्कुल डेड कंडीशन में है। डेड क्यों है? क्या इसका ये ये सेक्शन ख़राब है या फिर इसके अंदर का ड्राइवर ख़राब है? ये हम चेक करने के लिए इसको हम इस तरीके से लगाते हैं और उसके बाद मल्टीमीटर से हम इसकी वोल्टेज को चेक करते हैं। अगर ड्राइवर सही रहेगा तो यहाँ पर कुछ ना कुछ वोल्टेज हमें मिल जाएगी। इसको हम डीसी 200 पे रखते हैं और चेक करते हैं। तो यहाँ से देखिए कुछ भी वोल्टेज हमें नहीं मिल रहा है। ये दोनों पॉइंट्स पे जो अंदर से दो वायर आ रही हैं, इस तरीके से आपको दिखाता हूँ, इसमें कोई भी वोल्टेज हमें नहीं मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारा जो है ड्राइवर सेक्शन बिल्कुल डेड है, वहीं से जो भी है प्रॉब्लम है। और अगर ड्राइवर सेक्शन सही रहता तो यहाँ पर कुछ तो वोल्टेज हमें मिलती, एक दो तीन चार पाँच दस पंद्रह कुछ तो वोल्टेज मिलती, लेकिन यहाँ पर वोल्टेज नहीं मिल रही है। तो अब यहाँ पर इसके ड्राइवर पे काम करेंगे। ड्राइवर पे काम करने के लिए इसको खोलना ज़रूरी है। खोलने के लिए यहाँ पर बहुत ही आसान है। सबसे पहले आप यहाँ पर एक स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए या फिर कोई भी नुकीली चीज़ ले लीजिए और यहाँ पर इस कॉर्नर से इस तरीके से आप प्रेस करेंगे या फिर इधर से आप दबाएंगे तो आसानी से इसका ये खुल जाएगा ढक्कन, जो फिर हीट सिंक भी कहलाती है, तो ये खुल जाएगा इस तरीके से। इसके बाद फट से आपने नीचे यहाँ पर, ठीक है, इन दोनों को डीसोल्डरिंग करना है इस तरीके से। डीसोल्डरिंग आसानी से हो जाता है और ये इस तरीके से डीसोल्डरिंग हो जाता है। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर इसकी एक लेग टूटी हुई है और अंदर टूटी हुई है। मे बी यहाँ पर इसका फॉल्ट यहीं से हमारा निकल के आ जाएगा, मुझे लगता है कि क्योंकि ये फ्यूज जला नहीं है। अगर ये जो रेजिस्टेंस है, फ्यूजेबल रेजिस्टेंस होती है, ख़राब होने के बाद ये काली पड़ जाती है, बट इसमें ऐसा नहीं लग रहा, सिर्फ मुझे यहाँ पर ये लेग टूटी हुई लग रही है। एक बार मैं यहाँ पर इसमें एक अलग से वायर जोड़ के यहाँ पर लगाता हूँ और देखता हूँ कि क्या ये काम करता है। मे बी इसका फॉल्ट तो आसानी से निकल गया। चलिए पहले मैं आपको दिखा देता हूँ और अदर बल्ब में देखेंगे, मुझे लगता है कि यहाँ पर आसानी से रिपेयर हो जाएगा।
देखिए यहाँ पर इसको मैं सीरीज़ में चेक करूँगा, तो सीरीज़ में चेक करके ना थोड़ा सेफ मेथड होता है सीरीज़ का, तो हम इसे सीरीज़ पे चेक करें। बिल्कुल इसमें वो वायर टूटी थी मे बी, या फिर शॉर्ट होके गली होगी, दो ही चीज़ हो सकती है, या फिर टूट गई थी या फिर शॉर्ट होके गली हो सकती है। टू अगर बल्ब इधर उधर मूव होता है ना, इसके टूटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। यहाँ पर भी कनेक्शन टूट के भी ऐसा होता है। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा हमारा इजी यहाँ पर ये फॉल्ट था, ये आसानी से मिल गया। इसको हम अभी रखते हैं साइड पे, क्योंकि ये हमारा ज़्यादा बड़ा फॉल्ट नहीं है। अब हम दूसरे बल्ब की बात करेंगे, क्योंकि जो अदर फॉल्ट्स रहेंगे वहाँ पर भी हमने काम करना है, क्योंकि अदर बल्ब भी आपको बना के यहाँ पर मैंने दिखाने हैं। ज़रूरी नहीं कि सब में एक ही फॉल्ट आया रहेगा, किसी में अलग अलग भी फॉल्ट आया हो सकता है। तो चलिए इसको मैं लगाता हूँ सीरीज में और पूरा सेटअप इसमें पहले तैयार करता हूँ। जब भी हम कोई काम करते हैं तो सीरीज़ में ही चेक करते हैं बल्ब्स को। सीरीज़ में चेक करके थोड़ा सेफ मेथड होता है, अगर शॉर्टिंग वॉर्टिंग भी होती है तो सीरीज़ में है ना सेफ्टी मिल जाती है। ये बल्ब यहाँ पर चल रहा है लेकिन कुछ देर बाद ब्लिंक हो रहा है, ऐसा कस्टमर ने शिकायत करी थी। अगर ऐसा हो रहा है तो क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। कुछ देर जलने के बाद अगर ब्लिंक हो, कुछ देर जलने के बाद अगर ब्लिंक हो तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है आपने। इसमें देखिए एक एलईडी बल्ब ख़राब होता है जो गर्म होने के बाद पिघलना शुरू हो जाता है और वो शिकायत उसमें आती है। देखेंगे आप यहाँ पर एक लकीर सी बनी हुई आ रही है। अगर ऐसा हो रहा है तो आपके साथ यहाँ पर दो स्क्रू खोलिए और यहाँ पर ये चेंज कर लीजिए। यहाँ पर कितने वाट का है ये, ये है हमारा सात वाट का है, तो सात वाट का यहाँ पर लगा लीजिए। मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा अलग अलग वाटेज के आ जाते हैं। ये प्लेट आती है, इसमें से ये सात वाट का है, इसको हम यहाँ पे लगा लेंगे। और नौ वाट के भी आते हैं, पाँच वाट के भी आते हैं। तो ये सात वाट का है, ये नौ वाट का है। तो यहाँ पर हमने सात वाट का लगाना है। कब? जब एलईडी बल्ब जलने के कुछ देर बाद ब्लिंक करना शुरू कर दे। पाँच मिनट जल रही है, उसके बाद ब्लिंक करना शुरू कर रही है। तो यहाँ पर इसको ब्लिंक करवाने के लिए मुझे लगभग यहाँ पर पाँच मिनट इसको रखना पड़ेगा। तो फिलहाल पाँच मिनट रखने से पहले ही मैंने आपको सॉल्यूशन दे दिया है कि यहाँ पर कोई एक एलईडी बल्ब ख़राब होता है तो गर्म होने के बाद वो अपना जो है ना सर्किट छोड़ने लगता है, तो उसकी वजह से ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो वहाँ पर ये बदल दो। तो फटाफट से मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर से बदल देता हूँ। देखिए इस तरीके से हमने इसको हटा लिया है। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको डिसोल्डरिंग कर लिया है। इसके बाद दो स्क्रू यहाँ पर खोलने हैं। देखिए अब यहाँ पर इसको उठा के यहाँ पर सात वाट का हमने डाल देना है। इसके नीचे अगर हो तो कंपाउंड लगा लीजिए, हीट सिंक कंपाउंड लगाना ज़रूरी है। तो कंपाउंड लगा के है ना, इसकी हीट डायरेक्ट हमारी इधर पे ट्रांसफ़र हो जाएगी और इसमें ऑलरेडी लगा हुआ है, नो प्रॉब्लम। थोड़ा इसको फैला देंगे हम। उसके बाद यहाँ पर ये दो स्क्रू हमने जो निकाले थे वो हम यहाँ पर दोबारा से लगा के वहीं पर सोल्डरिंग कर लेंगे इस तरीके से। पहले हम इस स्क्रू को लगा लेते हैं, लग गया फाइनली, और ये इस तरीके से लग जाएगा। अगर आप इस स्क्रू ड्राइवर को खरीदना चाहते हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से जाकर परचेज कर सकते हैं। ये इलेक्ट्रिक स्क्रू ड्राइवर है, यानी कि रिचार्जेबल वाला। तो माइनस को माइनस पे और प्लस को प्लस पे आपने इस तरीके से जोड़ना है। देखिए फाइनली जुड़ चुका है। अब इसको हम टेस्ट करते हैं, ये चल रहा है। अब ये ऐसी कोई ब्लिंक की शिकायत इसमें नहीं आएगी। तो ये रहा इसमें, इसका इसको लगा के हम रख देते हैं साइड पे एंड इसमें देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। आ, ये तो डेड ही लग रहा है। पहले मैं इसको रखता हूँ, फेंक देता हूँ साइड पे, इसको रखता हूँ इधर। ये बिल्कुल डेड है और डेड क्यों है देखते हैं। ये थोड़ा सा आ, है ना, जो कंपनी के बल्ब होते हैं इनका ये जो ऊपर का ढक्कन रहता है ये खोलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए आप एक काम कर सकते हैं, यहाँ पर हल्का हल्का सा इस तरीके से इसमें मारेंगे, फूटता नहीं है, टेंशन मत लीजिए, ये फूटेगा बिल्कुल नहीं। उसके बाद यहाँ पर इसको निकाल सकते हैं। चलिए मैं थोड़ा सा मशक्क़त करके इसको निकालता हूँ, उसके बाद मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। देखिए फाइनली खुल गया और यहाँ पर कुछ Led bulb मुझे यहाँ पर काले काले लग रहे हैं, मे बी ये एमसीबी इसका ख़राब हो सकता है। पहले इसकी वोल्टेज ही चेक कर लेते हैं, वोल्टेज कितनी आ रही है ऊपर, 3.4। यार वोल्टेज भी काफ़ी कम आ रही है, वोल्टेज भी कम आ रही है और इसकी एमसीबी मुझे लगता है ख़राब है। एक बार इसको शॉर्ट करके देख रहे थे स्पार्क कितना हो रहा है। इसके ना ड्राइवर सेक्शन से ही प्रॉब्लम है और ड्राइवर सेक्शन से कभी प्रॉब्लम हो तो एक काम आप कर सकते हैं, पहले फटाफट से मैं इसको इस तरीके से डिसोल्डरिंग करके खोल लेता हूँ, उसको रखता हूँ साइड पे। देखिए इसको इस तरीके से हमने हटाना है। ये थोड़ा सा आ, कंपनी वाला रहता है, ठीक है। ये ये जो होता है ना, ये जो रंगा लगा हुआ है ना, इसमें इंडस्ट्रियल एरिया वाला रंगा रहता है। इस रंगे को पिघलाने के लिए हैवी वाले सोल्डरिंग आयरन की ज़रूरत पड़ती है और नॉर्मल सोल्डरिंग आयरन यहाँ पर से ना काला हो जाता है इस तरीके से। तो इसको बाद बाद में घिसते रहिए आप एंड फटाफट से इसको हम ओपन करते हैं। अगर आपको इस तरीके से ओपन करना नहीं आता तो एक आप इस तरीके से पकड़ सकते हैं, नोज प्लायर भी ले सकते हैं, उससे भी ये ओपन हो जाता है।
वैसे ऐसे ओपन हो गया है नॉर्मली। एंड अब इसको हम हटाते हैं और देखते हैं फॉल्ट क्या है इसमें। जो फॉल्ट रहेगा आपके सामने बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखिए तो यहाँ पर मुझे लगता है कि इसका फ्यूज जला हुआ है। देखिए इसका सर्किट यहाँ पर जला हुआ है। मुझे लगता है कि इस वीडियो में आपको कुछ नई नई चीज़ें भी सीखने के लिए मिल जाएंगी। तो यहाँ पर देखिए इसका फ्यूज जला हुआ है और ये सेक्शन इसमें बर्न हुआ है। तो यहाँ पर देखते हैं फॉल्ट कहाँ से निकल के आता है इसका। चलिए इसको रखते हैं साइड पे और फ्यूज को इसको कर लेते हैं साइड पे। एंड यहाँ पर हम डायरेक्ट यहाँ पर इसके डायोड पे अभी क्या ना जोड़ लेंगे। उससे पहले हम यहाँ पर जो एम सी पी सी भी मुझे लगता है कि जली हुई है, इसको भी हम हटा देते हैं। और बल्ब कितने वाट का है ये बल्ब हमारा वाटेज इसमें हाँ सात वाट लिखा हुआ है। हाँ देखिए काफ़ी कभी बार क्या होता है ना, काफ़ी लोग वाट का पता कैसे लगा लेते हैं। देखिए इसके ऊपर ना जितने बल्ब हैं उतने वाट का ये कहलाता है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात वाट का है, ये नौ वाट का है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये लगभग ये नौ दस वाट का ये है और ये सात वाट का है। लेकिन ज़रूरी नहीं कि आपके बल्ब गिनने से ही वाट पता चल जाए, क्योंकि यहाँ पर ये सात वाट का है और इसके ऊपर बल्ब कितने लगे हैं देख लीजिए, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, twelve bulb इसमें लगे हुए हैं और ये है सात वाट का। तो बल्ब गिनने से वाटेज का पता नहीं चलता है, इसके लिए उस वीडियो को देख लेना जिस वीडियो को मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, कमेंट में उसका लिंक दिया हुआ है। तो फटाफट से पहले मैं इसकी एम सी पी सी बी को भी चेंज कर लेता हूँ क्योंकि ये जली हुई है। उसके बाद हम इसके ड्राइवर के फॉल्ट को हम ढूंढेंगे। तो ये वाली हम चेंज कर लेते हैं। तो इनमें सौ सात वाट लिखा है, तो सात वाट का ही हमने यहाँ पर एम सी पी सी बी की को लगाना है। चलिए इसको हटा के मैं सात वाट वाला लगा लेता हूँ। बाकी इसके ड्राइवर को भी आपको मैं बता दूंगा किस तरीके से हम इसको चेक करेंगे। चलिए पहले मैं इसको लगा लूँ फिर आपको मैं दिखाता हूँ। चलिए तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए इसमें ये वाली लगी हुई थी, इस तरीके से लगी हुई थी, है ना। तो इसमें स्क्रू के होल यहाँ पर बने हुए और इसमें ये वाली फिट नहीं आ रही है, इसमें स्क्रू के होल थोड़ा सा अलग हैं। देखिए यहाँ पर ये फिट नहीं आ पा रही, तो इसमें हमने मार्क लगा लिया है यहाँ पर। ये देखिए इसमें हमने मार्क लगा लिया है। तो अब हमने यहाँ पर होल करना है। होल कैसे करते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर मार्क लगा लिया हमने, तो होल कैसे करते हैं वो भी आपको क्लियर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर कोई सा भी ले लीजिए, एक इस टाइप से हमारी स्क्रू आते हैं जो सेल्फ वाली रहती है, जो खुद ही होल करके ऑटोमेटिकली लग जाती है लोहे पे, है ना। इस टाइप से स्क्रू आती है, इस तरीके से लगा के हम उसमें होल कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से उसमें होल आसानी से हो जाता है इससे। तो देखिए ये देखिए ऑटोमेटिक ये होल कर लेता है। तो देखिए ये देखिए इसने होल कर लिया है। एंड ये तरीका ना शायद आपको कहीं भी यूट्यूब पे नहीं मिलेगा। इसमें एक छोटा सा होल कर दीजिए इस तरीके से, और इस तरीके से हल्का सा होल कर दीजिए, हल्का सा, ज़्यादा भारी नहीं करना है वरना ये स्क्रू फिर ना बहुत ही मुश्किल से लग पाएंगे। तो इस तरीके से हमें इसको बैठाना है। देखिए एक्यूरेट होल यहाँ पर हमने बना लिया है एंड यहाँ पर स्क्रू को इस तरीके से फंसा के फिर हमने कस लेना है। बस ये वाला तरीका थोड़ा सा बेहतर रहेगा होल करने के लिए, है ना। इस टाइप से स्क्रू खरीद लीजिएगा एक दो, होल करने के लिए बेहतर ये ऑप्शन रहेगा। अब यहाँ पर आप इस तरीके से लगा सकते हैं। तो देखिए देखिए बिल्कुल टाइटली लग गया और यहाँ पर कोई भी गैप नहीं है। तो इतना करने के बाद हम इसको पहले सोल्डरिंग कर लेते हैं प्लस माइनस के साथ, उसके बाद हम ड्राइवर पे काम करेंगे। ड्राइवर पे करना क्या है मैं आपको बता दूंगा, जैसे कि यहाँ पर बर्न हुआ था ना सेक्शन, वो भी आपको बता दूंगा। पहले मैं इसको प्लस माइनस के साथ सोल्डरिंग कर लेता हूँ। यहाँ पर लिखा है प्लस के साथ रेड वाला, माइनस के साथ ब्लैक वाला। तो यहाँ पर देखिए मैंने सोल्डरिंग कर लिया है प्लस और माइनस के साथ। अब यहाँ पर कुछ नहीं करना है, एक छोटा सा काम आप कर लीजिए। देखिए जो रेक्टिफायर है पहले उस पर चेक करना है हमने। रेक्टिफायर पे डायरेक्ट हमने वोल्टेज देनी है। तो रेक्टिफायर पे डायरेक्ट वोल्टेज देखिए अभी हम चेक कर लेंगे। देखिए बिल्कुल सीरीज मेथड से हम देंगे। यहाँ पर हम सौ वाट के बल्ब को डाल देते हैं, देखिए, और डायरेक्ट हम रेक्टिफायर पे वोल्टेज दे देते हैं यहाँ पर। तो ये देखिए सीरीज मेथड से हम काम कर रहे हैं, ये सेफ मेथड रहता है। और रेक्टिफायर यानी कि देख लीजिए आप यहाँ पर इसकी दोनों लेग में, यहाँ पर देख रहे हैं जो रेक्टिफायर, इसकी एक लेग ये है, एक लेग ये है, रेक्टिफायर एक लेग ये है, एक लेग ये है। इसमें हम डायरेक्ट हम इसके वायर को टच करके देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या रिजल्ट हमें मिलता है। तो देखिए मे बी यहाँ पर सात वाट भी सपोर्ट नहीं कर रहा है क्योंकि वोल्टेज मुझे लगता है कि काफ़ी कम आ रही है। ये देखिए ये ब्लिंक कर रहा है। एक काम और हो सकता है, जो यहाँ पर एन सी पी सी भी लगी हुई है वो इस सात वाट के बल्ब को सपोर्ट नहीं कर रही है। हमें एक काम यहाँ पर करना है, यहाँ पर एक दो बल्ब्स को हमने शॉर्ट कर लेना है, ठीक है, लगभग इसको पाँच वाट बना लेना है। तो यहाँ पर ये ट्रैक जा रहा है आपका, यहाँ पर दो बल्ब हटा लीजिए और इसको डायरेक्ट यहाँ पर सोल्डरिंग कर लीजिए। सिंपल सी बात है, यहाँ पर सोल्डरिंग कर लीजिए तो आसानी से चल पड़ेगा। देखते रहिए, लाइव दिखा रहा हूँ आपको। देखिए फ्यूज के पास में इसको सोल्डरिंग कर लीजिए इस तरीके से।
यहाँ पर यहाँ पर सोल्डरिंग कर लीजिए। बस इसको हमने सोल्डरिंग कर लिया है। अब ये आसानी से सपोर्ट करेगा। चलिए आपको चेक करवा के भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए, अब कोई ब्लिंकिंग की इसमें प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इसमें जो वोल्टेज निकल रहा है वो पाँच वाट को सपोर्ट कर रहा है। और यहाँ पर जो ये इतनी सारे बल्ब लगे हुए हैं वो तीन तीन वोल्ट के हैं, है ना, और जो उसमें बल्ब लगे हैं वो नौ वोल्ट के हैं। तो इसको समझने के लिए उस वीडियो को देख लेना, इसलिए आपको बोल रहा हूँ। तो यहाँ पर इस तरीके से हम इसको रिपेयर कर चुके हैं। देखिए अब कोई ऐसा ना उसमें ब्लिंकिंग का इशू नहीं आ रहा है। एक चीज़ मैं आपको कंफर्म करवा दूँ, यहाँ पर एक चीज़ और मैं इसको पैक बाद में कर लूँगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो रही है, तो समझाने के लिए मैं एक बार आपको बता दूँ। यहाँ पर जो फ्यूज़ यहाँ पर जला हुआ था ये वाला, तो उस फ्यूज़ को हमने ना यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक ये जो ट्रैक है ना, यहाँ पर यहाँ पर फ्यूज़ था इस तरीके से, ध्यान दीजिए, यहाँ पर इधर से लेके इधर तक का ट्रैक था फ्यूज़ का। ये जो ये दोनों ट्रैक फ्यूज़ के हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक फ्यूज़ लगा हुआ था। तो अब क्या करना है, यहाँ पर दूसरा फ्यूज़ हमने इस तरीके से डालना है, इस तरीके से यहाँ पर लगाना है। मैं आपको पूरा एक बार कंप्लीट बता ही देता हूँ ताकि आपके मन में कंफ्यूज ना हो। फ्यूज लगभग 10 से 20 ओम्स तक का रखें तो बेहतर रहेगा। तो इस तरीके से फ्यूज़ को हम यहाँ पर डाल देंगे। देखिए फ्यूज़ को मैं पहले पूरा सोल्डरिंग करके आपको दिखाता हूँ और ये बल्ब को दोबारा से चला के भी आपको दिखाऊंगा ताकि आपके मन में ऐसा कोई कन्फ्यूजन ना रहे, क्योंकि काफ़ी लोग बाद में कमेंट करते हैं सर आपने वो चीज़ पूरी नहीं दिखाई है, तो इसलिए वही चीज़ हम अगर छोड़ दें तो आपको भी ना अधूरा ज्ञान रहेगा, इसलिए आपको मैं बता देता हूँ। फ्यूज़ जो हमने यहाँ से निकाला था बिल्कुल उसी ट्रैक के ऊपर दोबारा से फ्यूज़ को हमने सोल्डरिंग मार देना है। देखिए ये फ्यूज़ हमने यहाँ पर सोल्डरिंग उसी ट्रैक में मार दिया है। अब इन दोनों वायर्स पे हम लाइन देंगे तो ये बल्ब हमारा चल पड़ेगा। इन दोनों वायर पर लाइन देंगे तो ये चल पड़ेगा। देखिए चल पड़ा। बस कुछ नहीं करना है, यहाँ पर फ्यूज़ रिप्लेस रहेगा। एंड वहाँ पर एम सी पी सी भी जो जली हुई थी वहाँ पर एम सी पी हमने पाँच वाट की डाल देनी है। अभी सात वाट की है, इसको हमने दो बल्ब उठा के पाँच वाट की बना दी है, बट इसमें पाँच वाट की पड़ेगी तब जाके चलेगा। या फिर सेम वही वाली डाल दो जो इस पर लगी हुई थी इसी टाइप, ठीक है। इसको अब हम यहाँ पर पैक कर लेंगे एंड इसको हम साइड करते हैं। हम अगले बल्ब को पकड़ते हैं जिस बल्ब में फॉल्ट आ रहा है। तो यहाँ पर एक लास्ट बल्ब बचा हुआ है, इसे हम चेक करते हैं। ये बिल्कुल डेड है। अब यहाँ पर इसके फॉल्ट को हम ढूंढेंगे। इसको खोलने के लिए भी हमें काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ेगी क्योंकि ये जो है ना कंपनी का बल्ब है, इस तरीके से मार के आसानी से खुल जाता है। और यहाँ पर भी वही एक एलईडी मुझे यहाँ पर ख़राब लग रही है। चलिए देखते हैं, फिर भी शॉर्ट करके देख लेंगे उस पॉइंट को। और पहले यहाँ पर मैं वोल्टेज चेक करूँगा। सबसे पहले जो काम हमारा वोल्टेज चेक करने का रहता है वही चेक करूँगा।
वोल्टेज 118 वोल्टेज आ रही है, बहुत ज़्यादा वोल्टेज है। और इसको मैं पहले शॉर्ट कर लेता हूँ तो सभी चलने लगेंगे। देखिए सभी चलने लगे। एक बार मैं इसको, इसकी वोल्टेज लोड में चेक करता हूँ, तो लगभग लोड में कितनी वोल्टेज आ रही है। एक सेकेंड, लोड पे 118 है। मैं अब इसको शॉर्ट करता हूँ तो वोल्टेज देखिए कम हो जाएगी, 54 वोल्ट हो गई है ना। ये देखिए नॉर्मल 118 और वैसे 54, नो प्रॉब्लम। आप इसमें जो है 7 वाट का लगा सकते हैं, इस पर 7 वाट का आसानी से आप लगा सकते हैं। तो इसको मैं डिसोल्डरिंग करके फटाफट से यहाँ पे 7 वाट का लगा लूँगा। या फिर आप इसके बल्ब को भी चेंज कर सकते हैं। बल्ब को चेंज करना अगर नहीं आता है तो उस पर वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, उस वीडियो को आप ज़रूर देख लेना। बल्ब चेंज करना भी आप सीख जाओगे। तो चलिए मैं इसको हटा के वैसे ही 7 वाट का इसमें लगा लेता हूँ। अगर इसमें होल, हाँ होल है कंपनी की तरफ से, मुझे दिख रहा है यहाँ पर होल, ये देखिए किसी किसी में होल ऑलरेडी रहता है कंपनी की तरफ से यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं 7 वाट का लगा लेता हूँ। ये रहा 9 वाट का। अगर 9 वाट का सपोर्ट करता है तो 9 वाट का लगा लेंगे। सपोर्ट करने के बाद है 9 वाट का वैसे सपोर्ट नहीं करेगा, अगर वोल्टेज कम आ रही है तो ब्लिंक करने लगता है। मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ। अगर ये सपोर्ट करेगा तो अच्छी बात है, नहीं तो ब्लिंक करने लगेगा, सपोर्ट नहीं करेगा तो ब्लिंक करने लगेगा। अभी मैं 9 वाट का लगा रहा हूँ, 7 वाट का नहीं लगा रहा हूँ इस पर, आपको सिर्फ चेक करवाने के लिए। अगर ज़्यादा वाट का लगा दे तो क्या होगा। यहाँ पर मैंने 9 वाट का लगा लिया है तो ये भी सपोर्ट कर रहा है, फाइनली ये भी सपोर्ट कर रहा है, तो इसी को मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ। तो 9 वाट भी ये सपोर्ट कर पा रहा है। तो यहाँ पर मैं फटाफट से इसको लगा लेता हूँ। यहाँ पर ये होल बने हुए और यहाँ पर स्क्रू हमने लगा लेना रहेगा। तो चलिए मैं आपको पहले दो स्क्रू लगा के यहाँ पर दिखाता हूँ। तो एक बार मैं आपको फाइनल इसको चेक करवा देता हूँ। देखिए चेक हो चुका है। तो बाकी सभी जो बल्ब मैंने खोले थे उनको हम स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर लगा लेंगे। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप इस तरीके से हम लगा लेंगे। इस तरीके से मैंने आपको जैसे बताया था स्टार्टिंग में, चलिए नहीं बताया तो एक बार देख दिखा देता हूँ, एक ट्यूटोरियल दे देता हूँ आपको किस तरीके से पैक करना है। यहाँ पर मैं फ्यूज़ को चेंज कर लेता हूँ क्योंकि फ्यूज़ यहाँ पर जो है ना इसकी लेग टूट चुकी है। मैंने आपको सभी फॉल्ट्स यहाँ पर क्लियर करवा दिए हैं। फ्यूज इस तरीके से आता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। फ्यूज इस तरीके से आते हैं, 50 पैसे या 1 रुपये में आपको फ्यूज मिल जाएगा। आप इसको फ्यूज रेजिस्टेंस बोलेंगे तो बेहतर तरीके से जो जहाँ से आप सामान खरीद रहे हो वो पहचान लेगा। फ्यूज में काफ़ी लोग पहचान नहीं पाते हैं। और यहाँ पर लगाइए आप थोड़ा सा सोल्डरिंग पेस्ट और इसको सोल्डरिंग मार दीजिए फटाफट से।
तो ये सोल्डरिंग हो चुका है, देखिए परफेक्टली। अब नेक्स्ट काम है यहाँ पर इसको क्लीन करना है। इस तरीके से क्लीन हो जाता है। देखिए इसको थोड़ा सा पिघलाइए और छटका दीजिए, ये क्लीन हो चुका है। अब यहाँ से हमने वायर डालनी है इस तरीके से। देखिए इस तरीके से हमने वायर डाल देनी है और इसमें एक खांच बनी हुई है ड्राइवर को फंसाने के लिए। तो देखिए ये वायर पड़ चुकी है और इसको हमने प्रेस करना है और यहाँ पर देखिए दो वायर आ चुकी है हमारी। बिल्कुल परफेक्टली डालना है। अगर आप परमानेंट ये काम करेंगे तो परफेक्टली आप यहाँ पर ये कर पाएंगे। और उसके बाद इसको हमने सोल्डरिंग यहाँ पर मार देना है फटाफट से। सोल्डरिंग इसी से हो जाएगा, जो मटेरियल आपने यहाँ पर वेस्ट किया था ना, वही यहाँ पे सोल्डरिंग के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से ये आसानी से इसे भी सोल्डरिंग हो जाता है। और यहाँ पर आई का एक शेप देना होता है, जैसे बनाओ ना बिल्कुल आई का शेप, आपको दिखाता हूँ कैसे बनाना है। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा पेस्ट लगा लीजिए और आई का शेप कैसे बनाना है आप ध्यान से देखिए। यहाँ पर इस तरीके से आपने वायर लेनी है और इस तरीके से रखने के बाद ऐसे करके आपने ये डाल देना मटेरियल और आई का शेप ये बन गया। देखिए बिल्कुल परफेक्टली। देखिए ठोक देना लाइक अगर मज़ा आए तो। इसको क्लीन करूँगा, अभी तो इसमें सोल्डरिंग मटेरियल लगा हुआ है देखिए। और यहाँ पर इसको टेस्ट भी कर लेते हैं, चलिए फटाफट से। तो लाइक कर दो यार फटाफट से वीडियो को, ऐसे बेहतर तरीके से स्टेप बाय स्टेप आपको कोई नहीं सिखाने वाला। तो चलिए बाकी ऐसे ही अदर्स जो भी बनाए थे हमने उनको पैक कर लेंगे। तो वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, take care, thank you for watching this video.